नमस्कार, आप सभी का BYJU'S IAS Hindi में बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हम 5 मई 2021 को द हिंदू समाचार पत्र में प्रकाशित प्रमुख समाचारों और आलेखों का विश्लेषण करेंगे। आइए क्लास को शुरू करते हैं। आज के हमारे जो विषय होंगे, पहला होगा भारत की विदेश नीति और कोविड महामारी, किस प्रकार से कोविड महामारी की दूसरी लहर को हम लोग जो संभाल नहीं पाए ठीक से, उसकी वजह से हमारे देश को जो नुकसान हुए, जो हमें वैश्विक स्तर से मदद स्वीकार करनी पड़ी, इन सब का हमारी विदेश नीति के ऊपर में क्या असर होगा, इसकी चर्चा की गई है। इसके बाद जीवन बनाम जीविका का विषय, खासतौर पर प्रवासी मजदूरों के विषय को संबोधित किया गया है यहाँ पर कि जो डेली कमाते हैं, डेली खाते हैं, उनका क्या होगा कोविड महामारी की इस दूसरी लहर के अंदर में, जबकि कई क्षेत्रों में आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से लॉकडाउन लगाने का कार्य चल पड़ा है। इसके बाद अगला विषय होगा भारत और यूनाइटेड किंगडम आभासी शिखर सम्मेलन, फिर ग्रुप-7 और चीन की बात करेंगे और अंत में मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्न और इनके उत्तरों को लिखने के तरीके पर चर्चा करेंगे हम लोग। इस सत्र का पूरा लाभ उठाने के लिए मेरे साथ बने रहिए अंत तक। आइए शुरू करते हैं पहले टॉपिक से। स्टूडेंट्स, इस समाचार को पेज संख्या 6 से लिया गया है और इसको हम लोग GS2 इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ में जोड़ सकते हैं। समाचार है A COVID blot on India's foreign policy canvas. A direct consequence of the pandemic is that New Delhi's claim to regional primacy and leadership could take a hit. इसमें संभावनाओं पर विचार किया गया है कि क्या-क्या हो सकता है हमारे साथ में। शुरू करते हैं चर्चा में। ये चीजें क्यों आई हैं, इसका एक आइडिया आपको लग ही गया होगा। थोड़ा सा हम लोग और ध्यान दे लेते हैं कि इस महामारी की दूसरी लहर का कुप्रबंधन जिस तरीके से हमारे देश में हुआ, इसका नई दिल्ली की जो क्षेत्रीय आकांक्षाएं रही, नेतृत्व के जो दावे रहे, निश्चित रूप से उन पर एक नकारात्मक असर देखने को मिल सकता है। भारत पिछले लगभग 17 साल से विदेशी सहायता को स्वीकार करने के संदर्भ में अनिच्छुक रहा है, लेकिन अब हमें इस संदर्भ में विदेशी सहायता को एक्सेप्ट करना पड़ा है। निश्चित रूप से यह एक बहुत बड़ी बात हो जाती है। हम लोग इन चीजों को खंडों में बांट देते हैं तो आसानी रहेगी आप लोगों को। सबसे पहले बात करते हैं क्षेत्रीय राजनीति की, अर्थात दक्षिण एशिया के संदर्भ में। तो यहाँ पर निश्चित रूप से भू राजनीति की अगर हम बात करें तो चीन वैसे ही भारत के जो पड़ोसी देश हैं उनको अपने पक्ष में लाने के लिए नए नए प्रयास करता रहता है और जब भारत अपने आंतरिक मसलों में उलझा होगा तो निश्चित रूप से जियोपॉलिटिक्स में भारत को एक नुकसान देखने को मिल सकता है। अब तक हम लोग राजनीति, संस्कृति और सहायता के माध्यम से लीडरशिप को अपनी आगे बढ़ा रहे थे, लेकिन आप जरा सोचिए, हमें आज स्वयं वैश्विक सहायता की आवश्यकता पड़ गई, तो ये तो एक डेंट लगा ना हमारी विदेश नीति को। अब भारत ने पिछले कई समय से इस बात को डिक्लेयर किया था कि हम एक वैश्विक शक्ति बनना चाहते हैं, ना कि महज शक्ति संतुलन का एक माध्यम की, जैसे लोग कहते हैं एशिया के अंदर में चीन को अगर प्रतिसंतुलित करना है तो भारत का उभार आवश्यक है। तो भारत ने इस बात को कई जगहों पर घोषित किया कि हम महज चीन के लिए शक्ति संतुलन का एक माध्यम नहीं है, हम एक वैश्विक शक्ति के रूप में उभरना चाहेंगे। इस पॉइंट को जरा ध्यान से देखिएगा। आगे देखते हैं तो दक्षिण एशियाई देशों की जब हम बातचीत आरंभ करते हैं तो एक हद तक उनका झुकाव हमें चीन की तरफ देखने को मिल ही जाता है। आप पाकिस्तान को देख सकते हैं, आप श्रीलंका को देख सकते हैं, नेपाल को देख सकते हैं। तो हम अपनी इस रणनीति के माध्यम से इनको अपने साथ लाने का प्रयास तो कर रहे थे, लेकिन अब इस महामारी का असर तो संपूर्ण दुनिया के ऊपर भी है, दक्षिण एशिया के देशों पर भी निश्चित रूप से इसका असर रहेगा ही रहेगा। तो फिर मुद्दा यह उभर के आता है कि जब भारत इन देशों की मदद नहीं कर पाएगा, वो स्वयं की सहायता करने में उलझा होगा, उसे स्वयं वैश्विक सहायता की आवश्यकता पड़ेगी, तो फिर ये देश चीन की तरफ जा सकते हैं। अब यहां पर कुछ अन्य बातों को भी आप जोड़िए तो हिंद प्रशांत क्षेत्र की हम बात कर लें, इंडो पैसिफिक, जहां पर भारत का जो रोल है लगातार बढ़ाने की बातें हो रही हैं। क्वाड की हम लोग लगातार चर्चा देख रहे हैं इंडो पैसिफिक से, इसको जोड़ करके ही देखिएगा स्टूडेंट्स। क्वाड जिसके अंदर में भारत है, अमेरिका है, ऑस्ट्रेलिया है, जापान है और इंडो पैसिफिक के अंदर में चीन की उभरती हुई शक्ति को प्रतिसंतुलित करने के लिए यह संगठन सामने आया, जिसमें भारत के एक विशेष रोल को यहां पर स्वीकार किया गया। लेकिन अब क्या होगा, महामारी में जब भारत स्वयं उलझा होगा, इसके अलावा एलएसी पर, मतलब चीन के साथ जो हमारा सीमा का क्षेत्र है, वहां पर जो हम आधुनिकीकरण कार्यक्रम चला रहे थे उनकी गति पर भी असर पड़ेगा। अफगानिस्तान में, श्रीलंका के अंदर में, जो कि बड़े संवेदनशील क्षेत्र हो जाते हैं, भारत की सुरक्षा के संदर्भ में निश्चित रूप से हमारी जो उपस्थिति है वो यहाँ पर घटेगी। भारत पर इस बात का दबाव और ज्यादा बढ़ेगा कि वो सेना पर जो खर्च कर रहा है उस खर्च को घटाए और जो स्वास्थ्य के ऊपर में खर्च है उसको और तेजी से बढ़ाए। निश्चित रूप से सैन्य आधुनिकीकरण के जो कार्यक्रम है वो प्रभावित होंगे अब यहां से।
अब यहाँ पर आप जरा मानचित्र को देखें तो मैंने एलएसी की बात अभी आप लोगों से की थी और हम लोगों ने इस बात को बहुत ध्यान से देखा है कि पिछले कुछ समय से एलएसी पर काफी तनाव बना हुआ है। आधुनिकीकरण के कार्यक्रम हम लगातार चला रहे हैं, लेकिन अभी मैंने बताया उन पर अब नकारात्मक असर पड़ने की संभावना है। इसके अलावा एलओसी की बात करें तो आतंकवादी जो इस क्षेत्र को पार करके भारत के अंदर में आते हैं, उनको रोकने के लिए स्मार्ट फेंसिंग की जो बातें की जा रही थी उन पर भी असर पड़ सकता है। तो एलएसी और एलओसी, एलओसी अर्थात जो पाकिस्तान के साथ हमारा सीमा का क्षेत्र है, हम उसकी बात कर रहे हैं। निश्चित रूप से यहां पर सैन्य सुरक्षा के संदर्भ में कुछ समझौते हमें करने पड़ सकते हैं। नई दिल्ली हिंद प्रशांत परियोजना के लिए महत्वपूर्ण तो है, लेकिन अब यहां पर इस दूसरी लहर के संदर्भ में महामारी की इंडो पैसिफिक एरिया में अगर देशों को यह लगता है कि भारत अपनी भूमिका को निभाने में असमर्थ है, तो क्या वो हमारा इंतजार करेंगे? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में मैंने हमेशा बार-बार आपको ये बातें बताई हैं कि कोई स्थायी मित्र नहीं होता, कोई स्थायी शत्रु नहीं होता। तो निश्चित रूप से वो अल्टरनेटिव को तलाशेंगे और हो सकता है कि यहाँ का जो शक्ति संतुलन है वो बीजिंग के पक्ष में चला जाए। अब आप लोग अगर मानचित्र के माध्यम से देखें, ये अरब सागर का क्षेत्र है, यहाँ पर बंगाल की खाड़ी वाले क्षेत्र हैं और यहाँ पर क्वाड के माध्यम से भारत अपने महत्व को लगातार बढ़ाने में लगा हुआ है। इसके अलावा दक्षिणी चीन सागर की तरफ अगर हम लोग चलते हैं तो वहां पर भी भारत अपनी महत्वाकांक्षाओं को प्रदर्शित कर रहा था। लेकिन अब दूसरी लहर से जो असर हुए हैं नकारात्मक रूप से और जो वैश्विक मदद हमें स्वीकार करनी पड़ी है, वो कहीं ना कहीं भारत के जो पड़ोस में देश हैं, चाहे वो श्रीलंका हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो बांग्लादेश हो, चाहे वो नेपाल हो, भूटान हो, म्यांमार हो, इन सबको कहीं ना कहीं एक संदेश देंगे कि वो अब भारत पर बहुत ज्यादा निर्भर नहीं कर सकते हैं। खास तौर पर नेपाल, भूटान, बांग्लादेश वगैरह की हम लोग बात करें। पाकिस्तान तो वैसे ही उसके बहुत घनिष्ठ संबंध हैं चीन के साथ में। घरेलू राजनीति में क्या परिवर्तन हो सकते हैं और ये विषय विदेश नीति के साथ कैसे जुड़ा हुआ है, जरा आप लोग ध्यान से देखिए। बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है ये वाले। देखिए, जब बेरोजगारी बढ़ेगी, विदेशी निवेश घटेगा हमारे देश के अंदर में, हमारी अर्थव्यवस्था कमजोर पड़ती हुई दिखाई पड़ेगी, तो निश्चित रूप से आंतरिक राजनीतिक संघर्ष बढ़ जाएंगे। और जब हमारे यहाँ पर ये सारे बिंदु होंगे, आंतरिक राजनीतिक संघर्ष अधिक होंगे, तो क्या वैश्विक स्तर के नेता भारत पर भरोसा कर पाएंगे? निश्चित रूप से यह भरोसा क्या होगा? कम होगा।
इसके अलावा जो विदेशी निवेश जो कंपनियों के माध्यम से आ सकते थे, जब वो देखेंगे कि राजनीतिक स्तर पर काफी अस्थिरता है भारत के अंदर में, तो वो निवेश भी कम आएगा, जिसको हम यहां से जोड़ सकते हैं विदेशी निवेश के साथ में। तो ये घरेलू राजनीति का संबंध हो गया विदेश नीति के साथ में। भारत चीन समीकरणों की बात करें अगर हम, तो महामारी में चीन की अर्थव्यवस्था को नुकसान तो हुआ है, लेकिन चीन को भारत की तुलना में बहुत कम नुकसान हुआ है और उसने बहुत तेजी से रिकवरी भी की है। यहां तक कि कई सारे क्षेत्रों में तो उनका व्यापार सब बढ़ा है। अगर हम विश्व स्तर की बात करें तो कई सारे देश शुरुआती दौर में भले उन्होंने चीन का विरोध किया, कुछ तो अभी भी विरोध करते हुए दिखाई पड़ते हैं, लेकिन व्यापार सब कर रहे हैं चीन के साथ में। यहां तक कि कई सारे मामलों में कोविड की दूसरी लहर से निपटने के संदर्भ में हमने भी चीन के साथ में कई सारी वस्तुएं खरीदी हैं, कुछ मदद भी हमने स्वीकार करी है। तो मतलब यह हुआ कि चीन दुनिया की फैक्ट्री के रूप में अभी भी विद्यमान है और जब व्यापार शुरू हो गया है तो अब यह केवल बढ़ेगा। इसके अलावा चीन और अमेरिका के संबंध अनिश्चित हैं और अगर भारत कमजोर हुआ तो अमेरिका चीन की तरफ जा सकता है। फिर मेरी उसी बात को याद रखिएगा, there is no permanent enemy and no permanent friend in the international politics. अब भारत केवल इस बात का दावा कर सकता है कि मैन्युफैक्चरिंग का हब बनेंगे, और अगर हमने सही प्रयास नहीं किए, अभी भी हम नहीं जागे, तो यह दावा केवल दावा ही हो सकता है। इसके साथ साथ हमारी विदेश नीति के ऊपर में कई सारे दबाव भी देखने को मिलेंगे। अगर हम यहां पर देखें तो भारत को यह समझना पड़ेगा कि कौन दोस्त है और कौन दुश्मन है, या किस पर हम ज्यादा भरोसा कर सकते हैं, किस पर हम कम भरोसा कर सकते हैं। हालिया दिनों में अमेरिका के साथ में भारत के संबंध बड़े मजबूती के दौर से गुजरे, लेकिन जब संकट आया तो अमेरिका ने मदद देने में झिझक दिखाई और ये सबने देखा, चाहे वो वैक्सीन के निर्माण में कच्चे माल की बात हो, चाहे उनके पास जो एक्स्ट्रा वैक्सीन थी वो देने की बात हो, या अन्य प्रकार की मदद हो। लेकिन अगर हम रूस की बात करें तो उसने तुरंत भारत के लिए मदद भेजी थी। यहां तक कि पाकिस्तान और चीन ने भी मदद का हाथ बढ़ाया था तुरंत भारत की तरफ। अब निश्चित रूप से ये जो घटनाक्रम है ये भारत के नेताओं को ये सोचने के लिए बाध्य करेगा कि जिस प्रकार से हम एक कठोर तनाव की तरफ जा रहे थे पाकिस्तान के संदर्भ में, चीन के संदर्भ में, हो सकता है कि वहां पर थोड़ी सी नरमी आपको देखने को मिल जाए। भविष्य की राह यहां पर क्या हो सकती है? अमेरिका अगर हमारी मदद कर रहा है तो वो भविष्य में निश्चित रूप से हमसे अधिक सैन्य सहयोग की आशा करेगा और निश्चित रूप से यह हमारी स्वायत्तता के संदर्भ में बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा और हमें इसे संतुलित करने के लिए प्रयास करने होंगे। अब वैश्विक स्तर से हमें मदद तो मिल रही है, लेकिन कई सारे जो मसले हैं उन पर अगर वैश्विक समुदाय हमारी आलोचना करेगा तो हमें वो भी सुननी पड़ेगी। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि मदद के लिए तो हाँ मदद भेज दीजिए, और अगर आलोचना की बात आए तो जी नहीं, हम कोई आलोचना नहीं सुनेंगे, ऐसा तो संभव नहीं है। अब हो सकता है कि ये आलोचनाएं महामारी के कुप्रबंध के कारण हो या अन्य विषयों से भी संबंधित हो सकती हैं। अब यहां पर भारत और क्या कर सकता है? सबसे पहले अपने क्षेत्रीय महत्व को हमें जिंदा रखना होगा और दक्षिण एशियाई संगठन को, सार्क को हमें जीवित करना होगा, इसके महत्व को बढ़ाना होगा। पिछले कई वर्षों से हम देख रहे हैं कि इसका महत्व खोता हुआ चला जा रहा है, लेकिन अब हमें इसकी तरफ ध्यान देना होगा, बिम्स्टेक की तरफ ध्यान देना होगा, बहुपक्षीय स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाना होगा। इसके अंदर में सहयोग को बढ़ाने के माध्यम से हम लोग अपने क्षेत्रीय महत्व को स्थापित कर सकते हैं। भारत को दुनिया की फार्मेसी कहा जाता रहा है और हमें उसके अंदर में अपने निवेश को बढ़ाना होगा ताकि हम निकट भविष्य में अपनी मदद तो कर ही पाए, अपने पड़ोसियों की मदद भी कर पाए। स्टूडेंट्स, हमारा अगला समाचार पेज संख्या 6 से है। जी एस थ्री इकोनॉमी के साथ इसको हम जोड़ सकते हैं और समाचार है an issue of lives versus livelihoods. लेखिका हमारे सामने विषय रखती हैं कि महामारी और जीवन बनाम जीविका, ये एक त्रिकोण जो बनता है ये बहुत महत्वपूर्ण है। जो डेली कमा रहे हैं, डेली खा रहे हैं, वो क्या करें आखिर? लॉकडाउन लगाए जाने आरंभ कर दिए गए हैं तो उनका जीवन तो बद से बदतर हो जाएगा। उनके संदर्भ में सरकारों ने अब तक क्या काम किए हैं और अब तक के नियम कानूनों को देख करके ये एक हद तक स्पष्ट है कि प्रवासी श्रमिकों के संदर्भ में नीति निर्माण के विषय में कोई गंभीर दिखाई नहीं पड़ता है। प्रवासियों ने एक बार फिर से गांवों की तरफ यात्राएं शुरू कर दी हैं। मनरेगा के ऊपर में दबाव बहुत अधिक बढ़ेगा और इस योजना की भी सीमाएं हैं। कितने लोगों को आखिर ग्रामीण क्षेत्रों में अकुशल श्रम दिया जा सकता है? अब यहाँ पर 80 करोड़ परिवारों को 5 किलोग्राम अनाज के रूप में मुफ्त राशन की जो घोषणा की गई है, ये एकमात्र आशा दिखाई पड़ती है कि जीवित रहेंगे तब कुछ आगे देखेंगे। लेकिन जो अन्य लोग इस पूरी दौड़ में इनसे आगे निकल जाएंगे तो ये गैप जो है ये तो लगातार बढ़ता ही चला जाएगा। ये विषमता अगर बढ़ती चली जाएगी तो क्या हमारा समाज स्थायी रह पाएगा? हमारे समाज की स्थायित्व के ऊपर में एक संकट देखने को आ सकता है। प्रवासी श्रमिक इतने महत्वपूर्ण हैं कि शहरों के अंदर में सस्ता श्रम हमें इन्हीं से प्राप्त होता है। कई सारे श्रम गहन उद्योग हैं जहां पर कीमतों में कटौती करने के लिए प्रवासी श्रमिकों का खूब उपयोग किया जाता है और इन्हें न्यूनतम मजदूरी तक प्राप्त नहीं होती है। ये जो श्रमिक हैं, जिन्हें कई जगहों पर फुट लूज श्रमिक भी कह दिया जाता है, इन्हें स्थायी रूप से कोई वैधानिक सुरक्षा प्राप्त नहीं है। नौकरी में, अपने कार्य में कोई स्थायित्व तो प्राप्त नहीं है, मतलब ना के बराबर वैधानिक सुरक्षा प्राप्त है इनको। अगर हम कुछ नियम कानूनों की यहाँ पर बात करें तो एक अधिनियम है अनुबंध श्रम विनियमन और उन्मूलन अधिनियम 1970, और ये इस बात को कहता है कि 20 या अधिक श्रमिकों से कार्य करवाने वाले जो ठेकेदार हैं उन्हें पंजीकरण करवाना होगा। तो ये एक प्रकार से प्रयास है कि इस प्रवासी श्रमिकों को वैधानिक दर्जा दिया जाए, लेकिन जमीनी स्तर पर हमें इनका बहुत अधिक असर देखने को नहीं मिलता है। एक और यहाँ पर हमारे सामने नियम आता है, व्यावसायिक सुरक्षा, स्वास्थ्य और काम की स्थिति संहिता 2020। अब यह कहता है कि 10 या अधिक श्रमिकों वाले प्रतिष्ठानों में श्रमिकों के स्वास्थ्य और सुरक्षा की स्थिति को विनियमित किया जाएगा, लेकिन फिर से वही समस्या आती है क्रियान्वयन की। और ऐसे में जब दूसरी लहर कोविड 19 महामारी की बहुत तेजी से संक्रमण फैला रही है, आंशिक लॉकडाउन, पूर्ण लॉकडाउन लगाए जा रहे हैं, तो मजदूरों का भविष्य एक साल पहले भी अनिश्चित था और आज भी अनिश्चित दिखाई पड़ रहा है। ऐसे में जो मजदूर अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे उनके बारे में क्या कहा जाए, उनकी मृत्यु के लिए किसे जिम्मेदार ठहराया जाएगा? ये बहुत ही संवेदनशील विषय हैं जिन्हें एड्रेस करने की आवश्यकता है। भारत की कार्यपालिका को भी, विधायिका को भी और न्यायपालिका को भी इस संदर्भ में दिशा निर्देश देने चाहिए। अगला समाचार है पेज संख्या 9 से GS2 इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ इसको हम जोड़ सकते हैं स्टूडेंट्स। समाचार है India reiterates need for global cooperation to beat COVID 19, Narendra Modi Boris Johnson hold virtual summit. वैसे तो ये समिट पर्सन टू पर्सन होनी थी, लेकिन भारत के अंदर में जब बहुत तेजी से दूसरी लहर बढ़ी महामारी की, तो फिर इसको आगे बढ़ा करके वर्चुअल में कन्वर्ट कर दिया गया। अब अगर आप यहां पर देखिए तो कोविड 19 को हराने में निश्चित रूप से वैश्विक सहयोग तो बहुत महत्वपूर्ण है ही। हमें जो वैश्विक सहयोग मिल रहा है वो निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है और हमारी जगह पर कोई अन्य देश भी हो सकता था। भारत ने यहां पर यह कहा है कि दोनों देश यूनाइटेड किंगडम और भारत व्यापार में अपने सहयोग को आगे बढ़ाएंगे। इन्हीं सबके बीच में सीरम इंस्टीट्यूट, जो कि भारत के अंदर में कोविड 19 के लिए वैक्सीन का निर्माण कर रहा है, इसने यूनाइटेड किंगडम में बड़े निवेश की घोषणा की है वैक्सीन फॉर्मेशन के क्षेत्र में। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी, एस्ट्राजेनेका और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, ये तीन जो संस्थान हैं, इन्होंने जो एक बेहतरीन सामंजस्य का, समन्वय का उदाहरण प्रस्तुत किया है कोविड 19 की वैक्सीन को बनाने में, वो बेहतरीन है। अगर हम देखें तो इस वैक्सीन को यूके के अंदर बनाया गया और इसका जो निर्माण है वो कहां पर किया जा रहा है, मैन्युफैक्चरिंग कहां पर की जा रही है, भारत में की जा रही है। डेवलप यहां पर हुआ है, मैन्युफैक्चरिंग भारत में हो रही है और इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है पूरी दुनिया के अंदर में। तो ग्लोबल कोऑपरेशन का एक बड़ा अच्छा उदाहरण है ये। भारत और यूनाइटेड किंगडम मुक्त व्यापार समझौते के लिए भी बातचीत कर रहे हैं और इसके माध्यम से 2030 तक द्विपक्षीय व्यापार को दोगुना करने का उद्देश्य लेकर आगे बढ़ रहे हैं। सहयोग के अगर हम कुछ अन्य बिंदुओं पर भी बात करें दोनों देशों के मध्य में, तो अंतरिम व्यापार समझौते पर चर्चा कि जब तक ये मुक्त व्यापार समझौता फाइनल नहीं हो जाता तब तक अंतरिम व्यापार समझौता कर लेते हैं ताकि तुरंत लाभ प्राप्त हो दोनों देशों को। अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा पर साझेदारी पर भी बात हो रही है। इंडो पैसिफिक की बात आप लोगों ने कई बारी देखी है, यहां पर भी यूनाइटेड किंगडम ये कह रहा है कि वो भारत का सहयोग करता रहेगा। इसके अलावा रक्षा संबंधों को बढ़ाने की बात भी की जा रही है। लॉजिस्टिक्स पर भी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग की बात की जा रही है कि यहां पर भी कुछ समझौते करते हैं ताकि जो एक दूसरे के संसाधन है उनका भी प्रयोग किया जा सके। हमारा अगला समाचार है पेज संख्या 13 से GS2 इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ इसको हम जोड़ेंगे। Group 7 six common front on China, first in person talk held in 2 years. Covid 19 की वजह से पर्सन टू पर्सन बातचीत नहीं हो पा रही थी, लेकिन अब यह बातचीत संभव हो पाई है। आइए देखते हैं। ग्रुप 7 जो है दुनिया के प्रभावशील देश, धनी देश, उनका एक समूह, 2 साल में पहली बार इनके विदेश मंत्रियों की व्यक्तिगत स्तर पर वार्ताएं हुई हैं। और यहां पर एक प्रमुख विषय सामने आया उभर करके कि चीन जो कि बहुत तेजी के साथ में अपना विस्तार कर रहा है, मुखर होता जा रहा है, जो वैश्विक व्यवस्था है उसके लिए कई स्तरों पर चुनौतियां पैदा कर रहा है, तो उसके खिलाफ एक आम सहमति, एक आम मोर्चा कैसे बनाया जाए। मेजबान ब्रिटेन रहा है इस बार इसका। भारत, दक्षिण कोरिया और ऑस्ट्रेलिया को भी इसमें आमंत्रित किया गया था। मैं आपको बता दूं कि ये तीनों देश ऑफिशियली ग्रुप 7 के मेंबर्स नहीं हैं, ये इनवाइटेड मेंबर्स हैं, गेस्ट हैं यहाँ पर। सबसे पहले जिस विषय पर चर्चा हुई वो था ईरान और उत्तर कोरिया के परमाणु कार्यक्रम पर चर्चा।
अगर आप लोगों ने कल की क्लास देखी होगी तो मैंने कल में, इसके अलावा परसों की क्लास में भी उत्तर कोरिया के परमाणु कार्यक्रम पर बहुत चर्चा की है और ईरान का जो परमाणु कार्यक्रम है उस पर भी साइड बाय साइड चर्चाएं होती चली गई हैं। और ये ईरान का परमाणु कार्यक्रम तो बहुत समय से चर्चा में है और कभी आगे भविष्य में मौका मिला तो और चर्चा करेंगे इसके ऊपर। कुल मिलाकर के जो क्रक्स है यहाँ पर उसकी बात करते हैं। इन दोनों देशों का जो परमाणु कार्यक्रम है उसको अन्य देश शक की निगाह से देखते हैं, खासतौर पर अमेरिका, और अमेरिका इसे दुनिया भर के लिए खतरा मान करके चलता है। तो इसके ऊपर चर्चा हुई कि कैसे इन दो देशों के साथ तनाव घटाए जाएं और जो ये परमाणु कार्यक्रम को अपने आगे बढ़ा रहे हैं उसे नियंत्रित किया जाए। फिर इसमें चीन की क्षेत्रीय और वैश्विक महत्वाकांक्षाओं पर भी चर्चा हुई। म्यांमार संकट जिस प्रकार से वहां पर तख्ता पलट किया गया सेना के द्वारा और अब लोकतंत्र के जो समर्थक हैं उनके ऊपर अत्याचार किए जा रहे हैं, वो शरणार्थी भारत की तरफ, थाईलैंड की तरफ मूव कर रहे हैं और उन शरणार्थियों की रक्षा किस प्रकार से होगी, तो ये सारे विषय बड़े संवेदनशील विषय हैं, इन सब पर चर्चाएं की गई। अगर आप लोग फिर से ध्यान दें तो म्यांमार से जो शरणार्थी भारत के अंदर में आए हैं इसके ऊपर मैं कल चर्चा की थी मैंने क्लास में। इसके अतिरिक्त जलवायु संकट जो कि एक प्रमुख समस्या है हमारे सामने, हमारे पास एक ही घर है ये धरती रहने के लिए, और अगर इस पर भी संकट आया तो हम फिर कहाँ जाएंगे। तो जलवायु संकट एक अगली बड़ी चुनौती है हमारे सामने, इससे कैसे निपटेंगे। इसके अतिरिक्त रूस, लीबिया और सीरिया से जुड़े विषय भी संबोधित किए गए। अगर आप लोगों ने पिछले दिनों घटनाक्रमों पर ध्यान दिया हो तो रूस ने यूक्रेन के आसपास का जो उसका सीमा का क्षेत्र है वहां पर आर्मी बिल्डअप बढ़ा दिया था और इसकी वजह से यूरोप और रूस के बीच एक तनाव देखने को मिल रहा था। लीबिया के अंदर में गृह युद्ध के जो हालात देखने को मिल रहे हैं उनको कैसे शांत किया जाए। इसके अलावा सीरिया की समस्या तो हमारे सामने है ही, किस प्रकार से अंतरराष्ट्रीय शक्तियों का अखाड़ा बनकर के रह गया है सीरिया। बड़ी संख्या में निर्दोष लोगों की जो जानें गई हैं, आखिर उसका हर्जाना कैसे दिया जाएगा, यहाँ शांति कैसे स्थापित होगी, ये सारे गंभीर विषयों पर चर्चा हुई। यहाँ पर यहाँ पर एक बात को और स्पेसिफाई किया गया, चीन को कमजोर करना ग्रुप-7 का उद्देश्य नहीं है। मतलब कि चीन को एक संदेश देने का प्रयास किया गया है यहाँ पर कि हम आपके विरोध में नहीं हैं, हम आपको कमजोर करना नहीं चाहते हैं, आपका उभार हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, आप मजबूत होइए। महत्वपूर्ण बात यह है कि वैश्विक कानून और व्यवस्था वो बनी रहनी चाहिए, ये असली विषय है। अब यहां पर एक विषय सामने आया कि उइघर जो अल्पसंख्यक मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनके जो मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा है शिनजियांग प्रांत के अंदर में, और जो वहां पर अन्य समस्याएं हैं उनको शांतिपूर्ण तरीके से सुलझाया जाए, उइघरों के मसलों को सुना जाए, समझा जाए। इसके अतिरिक्त तिब्बत के अंदर में जो लोगों के अधिकारों का उल्लंघन होता रहा है उसको भी संज्ञान में लिया जाए। सबके साथ साथ में हांगकांग के अंदर में जो चीन की सरकार के द्वारा नागरिक अधिकारों का उल्लंघन किया जा रहा है, कठोर कानूनों को लागू करने के संदर्भ में उनके सिविल राइट्स तोड़े जा रहे हैं, इस पर ब्रिटेन पहले से ही आक्रामक रहा है। ब्रिटेन ने तो यहां तक कह दिया कि हांगकांग के लोग ब्रिटेन आ सकते हैं और ब्रिटेन उनको शरण देगा। अब इस विषय पर भी हम थोड़ा सा बात करेंगे, हो सकता है कि आपका ध्यान ना गया हो हांगकांग के विषय के ऊपर में। दरअसल स्टूडेंट्स उन्नीस सौ सत्तानवे में लंदन जो है इसने हांगकांग को जब चीन को सौंपा, क्योंकि हांगकांग ब्रिटेन का उपनिवेश था, तो चीन से एक वादा लिया था ब्रिटेन ने कि तुम एक निश्चित समय तक हांगकांग के लोगों के लोकतांत्रिक अधिकारों की रक्षा करोगे और चीन की जो शासन प्रणाली है उसको यहां लागू नहीं करोगे। लेकिन अभी हाल में चीन ने यहां पर कुछ ऐसे कानून लागू करने का प्रयास किया जिससे कि हांगकांग के लोगों के लोकतांत्रिक अधिकार, उनकी अभिव्यक्ति की आजादी, उनके प्रदर्शन करने के अधिकार, उन सब का हनन किया जा रहा था। स्टूडेंट्स, मैंने अभी आप लोगों को बताया कि उन्नीस सौ सत्तानवे तक जो हांगकांग का क्षेत्र है वो ब्रिटिश साम्राज्य के नियंत्रण में रहा था और 1 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को एक देश दो व्यवस्था के सिद्धांत के तहत हांगकांग को पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का एक विशेष प्रशासनिक क्षेत्र घोषित किया गया और हांगकांग ब्रिटिश उपनिवेश से मुक्त हो गया। आप ये मानचित्र में यहाँ पर देख सकते हैं, ये चीन का क्षेत्र है और ये हांगकांग का क्षेत्र है। लेकिन यहाँ पर इस बात का वादा लिया था ब्रिटेन ने, जो मैंने आपको बताया कि हांगकांग की जो उदार नीतियां हैं, शासन प्रणाली है, स्वतंत्र न्यायपालिका है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, इसका सम्मान करेगा चीन। लेकिन वो समय सीमा पूरी होने के पहले ही चीन ने अपने जो कानून है, जो अभिव्यक्ति की आजादी को नियंत्रित करते हैं, लोकतांत्रिक अधिकारों को सीमित करते हैं, प्रदर्शन के अधिकारों को सीमित करते हैं, ऐसे कानून दमन करने वाले कानून लागू करने शुरू कर दिए हांगकांग के अंदर में, जिसका भयानक तरीके से विरोध किया हांगकांग की जनता ने। कई लोगों की मृत्यु भी हुई यहां पर। अब इसी व्यवस्था को एक देश दो व्यवस्था भी कहा जाता है। मतलब एक देश तो हो गया चीन, तो चीन के अंदर में मुख्य भाग में जो व्यवस्था है वो तो एक प्रकार से अधिनायकवादी है, एक प्रकार की तानाशाही व्यवस्था है। और अगर हम हांगकांग की बात करें तो चीन के अंदर रहते हुए भी वो उदार लोकतांत्रिक नीतियों को अपना रहा था, वो वहां पर लागू थी। इसके संबंध में कुछ अन्य बिंदु भी आप लोग देखिए ग्रुप-7 के। ये तो मैंने हांगकांग की बात कर दी जो कि बीच में आ गया था, थोड़ा विषयांतर हो गया था हम लोगों का। तो अब ग्रुप-7 के अंदर में फिर से लौट चलते हैं।
इटली जो है ये ग्रुप-7 के अंदर में चीन का सबसे बड़ा सहयोगी था और 2019 में इसने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पर हस्ताक्षर भी किए थे। लेकिन जब कोविड 19 महामारी फैली तब इटली के भी तेवर बदले और अब अगर वर्तमान की बात करें तो उइघरों के संबंध में इटली अपने यूरोपीय सहयोगियों के साथ खड़ा दिखाई पड़ रहा है और उसने भी चीन से कड़े प्रश्न पूछे हैं। अब ऐसा ही आप लोग ऑस्ट्रेलिया को भी देख सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया जो है वो भले ग्रुप-7 का मेंबर नहीं है, लेकिन उसकी नीति भी बदली है चीन के संदर्भ में। यहां पर लेखक इस विषय को भी सामने रखते हैं कि चीन के साथ संघर्ष दुनिया को कहीं लेकर के नहीं जाएगा, क्योंकि वो इतनी बड़ी आर्थिक शक्ति बन चुका है कि तनाव बढ़ाने से कुछ प्राप्त होना नहीं है। अतीत के अनुभव भी यही बताते हैं। तो रास्ता क्या होगा? रचनात्मक सहयोग, कि जहां पर चीन गलत है उसे गलत कहा जाए, लेकिन साथ में यह बात भी कही जाए कि हम तुम्हारी बढ़ती हुई शक्ति के खिलाफ में नहीं है। विश्व के अंदर में किसी एक देश की तानाशाही या एक देश का दबदबा वो नहीं होना चाहिए। वैश्विक व्यवस्था बनी रहनी चाहिए। हालांकि ये बातें एक हद तक विरोधाभासी हैं, क्योंकि जब सोवियत संघ का पतन हुआ तो हमने इस बात को देखा कि अमेरिका ने पूरी दुनिया के पुलिस वाले का दर्जा प्राप्त कर लिया कि कहीं पर कुछ भी दिक्कत होगी तो अमेरिका आके खड़ा हो जाएगा, और मनमानी की है उसने। अब वही अमेरिका चीन से यह कह रहा है कि वैश्विक व्यवस्था बनी रहनी चाहिए, जो कि इस बात पर निर्भर करेंगी कि चीन क्या रुख अपनाएगा इन सारे विषयों पर। कुछ बातें कर लेते हैं ग्रुप-7 के बारे में। जब तेल संकट आया था 1970 के बाद में, यहां पर कई सारे जो अरब देश हैं उन्होंने तेल के उत्पादन में कटौती की थी इजरायल संकट के बाद, तब ग्रुप-7 के निर्माण का आधार तैयार हुआ वहां से। और 1975 में फ्रांस ने छह देशों का एक सम्मेलन आयोजित किया। उस समय पश्चिमी जर्मनी और पूर्वी जर्मनी का एकीकरण नहीं हुआ था, इसीलिए आपको यहाँ पर पश्चिमी जर्मनी देखने को मिल रहा है। और 1990 के आसपास में जब जर्मनी के दोनों हिस्सों का एकीकरण होगा, जब बर्लिन की दीवार टूटेगी, तब यहां से एकीकृत जर्मनी हमारे सामने आएगा। तो अभी यहां पर फ्रांस था, पश्चिमी जर्मनी था, इटली, जापान, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका थे। बाद में इसमें कनाडा और रूस भी शामिल हुए और ये ग्रुप एट बन गया। लेकिन 2014 में जब क्रीमिया के ऊपर में रूस ने कब्जा किया तो उसके बाद फिर रूस यहां से हट गया और ये फिर ग्रुप-7 बचा। आप देख सकते हैं यहां से कनाडा है, फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है, जापान है, यूनाइटेड किंगडम है और यूनाइटेड स्टेट्स है। 2021 में जो होस्टिंग थी वो यूनाइटेड किंगडम के हाथों में थी, जो कि मैंने अभी आपको बताई है। तो कुछ बिंदु हैं जो कि आप ध्यान रख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अब हम लोग बात कर लेते हैं मुख्य परीक्षा अभ्यास प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है, भारत की विदेश नीति पर कोविड महामारी के कुप्रबंध के कारण क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकते हैं, आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। 250 शब्द 15 अंक। उत्तर की संरचना की अगर हम बात करें, सबसे पहले कोविड महामारी के कुप्रबंध में हमने क्या-क्या हरकतें करी हैं, कहां-कहां पर हमसे गलतियां हुई हैं, सबसे पहले उसका एक छोटा सा परिचय हो जाएगा। उसके बाद जब मुख्य भाग में आएंगे हम लोग, क्योंकि हम बात करेंगे विदेश नीति पर असर की, तो फोकस वहीं पर रहेगा। तो जियोपॉलिटिक्स के अंदर में दक्षिण एशिया में हमें क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं वो देखेंगे। हिंद प्रशांत जो कि भारत के लिए एक अलग प्लेइंग ग्राउंड हो सकता था, उस पर संकट के बादल मंडरा रहे हैं। हमारी क्षमताओं पर संदेह किए जाएंगे। अब क्वाड का जो भविष्य है इस पर भी निश्चित रूप से संकट के बादल दिखेंगे। सेना पर जो हमारा खर्च बढ़ रहा था, जो कि एक बढ़ती हुई आर्थिक शक्ति को दिखा रहा था, अब वो खर्च भी हमारा घटेगा। हमारा जो सीमा क्षेत्र है, चाहे वो एलएसी का क्षेत्र हो, एलओसी का क्षेत्र हो, वहां पर हमें अब आधुनिकीकरण कार्यक्रमों पर थोड़ा सा कम खर्च करना होगा। चीन के साथ जो हमारे विवाद होते रहे हैं, अब हम हो सकता है कि समझौतावादी रवैया अपनाने की तरफ आगे बढ़े यहां से। इसके अलावा कमजोर अर्थव्यवस्था के कारण जो हमारी अनुदान कूटनीति है उस पर भी कहीं ना कहीं असर पड़ेगा और जो हमारे पड़ोसी देश हैं उन पर चीन का प्रभाव बढ़ सकता है। अब भारत क्या कर सकता है? हमें सार्क का महत्व बढ़ाना होगा और इसके माध्यम से हम अपने पड़ोसी देशों को एक मंच पर ला सकते हैं। कम से कम अमेरिका जो सैन्य सहयोग के लिए दबाव बढ़ाएगा, उसे नियंत्रित करने के लिए हमें अन्य देशों के साथ सहयोग को बढ़ाना होगा। रूस इसमें हमारी मदद कर सकता है। इस तरीके से ये उत्तर कंप्लीट हो जाएगा। अगला प्रश्न रहेगा स्टूडेंट्स, प्रवासी श्रमिकों के जीवन और जीविका की रक्षा के लिए प्रभावी उपाय नगण्य दिखाई पड़ते हैं, टिप्पणी कीजिए। 150 शब्द 10 अंक। उत्तर की संरचना की बात करते हैं हम लोग, तो सबसे पहले प्रवासी श्रमिकों का परिचय आप लोग लिखें। उसके बाद प्रवासी श्रमिकों का जो महत्व है सस्ते श्रम के रूप में, श्रम की उपलब्धता के रूप में, उसको यहां पर रेखांकित करें। फिर लॉकडाउन का जो असर पड़ा था पिछले साल और इस साल जो दिखाई पड़ रहा है उसको बताएं, उसको जीवन और जीविका के साथ में जोड़ें और इसके साथ में अनुबंध श्रम विनियमन और उन्मूलन अधिनियम 1970 और व्यावसायिक सुरक्षा, स्वास्थ्य और काम की स्थिति संहिता 2020, इनका जिक्र कर दें तो इससे आपका उत्तर और प्रभावी हो जाएगा। और अंत में कानूनों का प्रभावी क्रियान्वयन बहुत आवश्यक है और अन्य नीतियां भी बनाए जाने की जरूरत है जो कि भविष्य में प्रवासी श्रमिकों के वेलफेयर के लिए काम कर सके, उनके जो बच्चे हैं उनके वेलफेयर के लिए भी काम किए जाएं। स्टूडेंट्स, आज के वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो सारे नोटिफिकेशंस आपको समय से प्राप्त हो जाएंगे। अपना बहुत ध्यान रखिएगा। आप लोगों से मुलाकात होगी अगली क्लास में। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत शुक्रिया।